दोस्तों, इस श्रिंखला की हर कड़ी वास्तविक चरित्रों और उनके जीवन की घटनाओं पर आधारित है। रफ्ता रफ्ता यूही चलते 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 रफ्ता रफ्ता यूही चलते चलते चल दिये हम जिन्दगी की राहों में किरनों के संग संग रफ्ता रफ्ता यूही चलते चलते चल दिये हम कई कदम कई कदम रफ्ता रफ्ता चल दिये हम रफ्ता रफ्ता चल दिये हम रफ्ता रफ्ता चल दिये हम रफ्ता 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 चल दिये हम में दुर्ग शहर से कला जक्ता आ रहा है दुर्ग जिला के अच्छे अच्छे कलाकारमन उसमें होंगे वे लोग नाटा गीत संगीत का आयोजन करेंगे दुर्ग जिले में बहुत जबरत भागिदारी आम जंता की रही है और विशेश रूप से हमारे जो गरीब बरके साथ ही रहे हैं मजदूर हैं केतों पे काम करने वाले हमारे कृशक हैं दरजी हैं छोटे मुटे रोजगार करने वाले लोग हैं और बहुत कम संख्या में शाष्किय कर्मी भी अक्षरसनिक के रूप में शामिल हुए जिसमें कोटवार जैसे लोग भी शामिल हुए उधारन के तौर पर मैं कुछ नाम भी लेना चाहूँगा जैसे जारु राम जी एक जो कोटवार हैं अपंग हैं अपंग होने के बाद हमें महौल बनाया और अक्षरसनिक की रूप में अपनी भूमी का दाकी निश्यत रूप से हमें बहुत प्रेड़ना देता है सुनो सुनो भाई बहन सुनो बच्चा कच्चा सब सुनो काल पंचायत भौन के सामने कारिकरम होगा सुनो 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 सैया वचन हमारा राह कचिंहे पर चलते जाना ही अपना नारा जाना ही अपना नारा अपने संकल को को सजकर अपने संकल को सजकर के दिखलाना है हमें तो बढ़ने जाना है इस वहरा सूरज लाना है बंदना सरस्ति की दूजे बंदाउं संत समाज अक्षे से निको भी बंदाउं बिनास्वाद यो कहते का आज अक्षर से निक अक्षर से निक अक्षर से निक ठगिया ए ठगिया क्या है बाबा आज राहत कार्य का ऑखरी दीन है का बैटी हाँ बाबा इसे के लिए तो जाओगी ना हाँ जाओगी जाओ थीक है राम राम मेट बाबू राम राम मेट बाबू है राम कैसे आई हो ठगिया पैसे के लिए आई हूँ पैसा ठगिया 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 बड़ी देर में मिलती हो ठगिया तुम्हारे नाम को कह रहाता ठगिया नराज की होती है रही है कितने दिन हो गया ठगिया ठंगिया ठंग अरे तुम्हारे रोजिक के दिनको बोलता हो ठगिया अपने रजीस्टर को नहीं देख सखें क्या अच्छा एक दो थीचा पांचे सातर नो दश थेखें लो बाब इतना ही तो और कितना दे हैं कितने दिलोजी माई हो दस दिन करो जी कितना है वीत रुपे दस गुनी दिलाब देर से हुआ ना हाँ चलो गखत करो अच्छा अच्छा हाँ अच्छा हा एंच्छा इस रहुं चाहते थे हम ऊपनेले लागोंगी कि這邊 कर शक्रेक्व कर शक्राइब कर दो इसमें अच्छा की में लेने के बाद ये टाय किया गया कि दुरुख जिला को पूर्ण साक्षर्ता के और हमको आगे बढ़ाना है इस कारण से आप सबसे हम आसा रखते हैं कि बस्ती से अक्षर सहिनिकों के लिए आप सब योगदान दें ताकि साक्षर्ता अभिया सुचारू रूप से चल सके और इस धार्मिक एवं पवित्र कार् हैं हमारी नवियों पढ़े हुए बहने हैं उसे अगर हम योगदान ले तो यह साक्षर अभियान संपूर्ण रूप से हमारा अग्रसर रहेगा आगे हमें सुचारूप से चला पाएंगी इसको सर्पन जी मैं भी साक्षर्तानिक बनूंगा आप कोटवारी करो इसी में बेहतरी है का भर मोई क्यों नहीं बन सकता चार किला सपास हूं अपने हाथ पहर को देख ले उसके बाद तो बात कर साक्षर्ता सेनिक बनना आपके बस की बात नहीं है अपने है कि अब जाड़ो राम जी पर आप कोटवारी करो इसी में बेहतरी है साक्षर्ता सेनिक बनना आपके बस की बात नहीं है कि अपने हाथ पहर को देख ले उसके बात कर साक्षर्ता सेनिक बनना आपके बस की बात नहीं है हाँ कि अइबा खीषया कि ब cardiac हो fresh झाल कि अपने परने बेजो परने बेजो पर भी मैं अपना भाग उठाने का जायत रखता हूँ लेंगे यहां से इसी से हम आधा गोल फिर लेंगे और आधा गोल लेने के बाद दो आधा गोल जुड़ा है गाव में कुटवार का काम यह होता है कि हर सरकारी काम में कोई भी सास की अधिकारिया है उसका मदद करना गाव का पैदायश फोटी नोट करके थाने तक के पहुचाना गाव में चौकी दारी करना यह सब काम कोटवार का है इसलिए मैं अपने आप में सोचा कि भाई जो साक्षारता अभ्यान चल रहा है उसमे भी तो मेरा साभागी होना जरूरी है अरे जड़ो राम जी अरे आप कोटवारी करो उसी में बेहतर ही है साक्षारता सैनिक बनना आपके बस की बात नहीं है कर आपक देख ले उसके बात तो माध कर का मैं कूछ नीं कर सकता रह राम से मौने नहीं कुछ कर सकता हूं मैं करूंगा करना के अचा उट्रकर अचल हमानं ये दितलां हुं तो क्या को मैं भी कुछ कर सकता हूं हाँ मैं भी साख्षर्टा आजियान में अक्षा सैनिक बन सकता हूं वो तो आ रहे हैं वाहों के लोगों को जगाना मेरी डीटी हो सुबह से ऐसी बैठे बैठे दोपाहर कर दी ना दतवन ना अना दोना अरे जब वो लोग बोल रहे हैं कि तुम नहीं कर सकते तो इसमें चिंता करने क्या बात है अपनी कोटवारी तो नहीं चिंजाएगी तुम नहीं समझोगी मामला कोटवारी का नहीं है तो फिर कौन सब एतन मिल जागा अप्छर सैनिक बन कर बात बेतन और रूपे पैसे की नहीं है बात एक शंता की मैं अपंग हूई तो क्या है चार किलास पढ़ा लिखा हूं लोगों को पढ़ा सकता हूं पढ़ने लिखने के लिए उत्साहित क कर सकता हूं तो इसमें कौन रोका है तुम्हें करो अपना काम मुह लटका कर बैठे रहने से तो अच्छा है तुम्हें जो अच्छा लगता है वहां करो सुनो, तुम अपना काम अपने ही घर से शुरू करो ना अपने घर से? हाँ, क्या मैं लिखना पढ़ना नहीं सीख सकती तुम मुझे ही सिखाओ जो ही कि मा, तुम हाँ रोड में साइकल छोड़कर वो उस घर तक पहुंचते थे जहां से नौ साक्षर को पढ़ने के लिए कच्छा तक के लाने का बंदोबस्त वो स्वैम करते थे जब तक के वहां से वो पढ़ने वाले नहीं निकलते थे तब तक उनके घर से वो बाहर नहीं निकलता था जहाड़ दाजी इस प्रकार से हमको पुर्ण और उपरेंड सहयोग उनसे प्राप्त हुई लेला भेन आप चलो भी बाकी के आउरतें कपकी ग्यान घर पहुँच चुकी है मुझे रगो के घर भी जाना है उसकी आउरत एक बार आई थी दोबारा नहीं आई पता नहीं क्या हुआ मेरी घर वाली तो नहीं जाएगी जहाड़ू राम जी ये लिखाई पढ़ाई करने हाँ क्यों क्यों नहीं जाएगी अरे पढ़ना लिखना कोई बुरी बात है क्या और घर का काम कौन करेगा अरे लिला भेन घर का काम हुई ही जाएगा दो चार अक्षर पढ़े लिख लोगी तो फाइदा ही है फाइदा अरे क्या फाइदा होगा लिखाई पढ़ाई ये सब बेकार की बातें है जाड़ो रामदी हमने भी सातवी कलास तक पढ़ा है बताईए हमें क्या फाइदा हुआ ये सोचने की बात है ज्यान आरजित करना कोई बुरी बात नहीं होती है अरे लिला भेन तुम ज्यान घर चलोगी महाँ दो चार औरतों से मिलो जो लोगी अपने आप समझ जाओगी अब मुझे देख लो मैं चार किलास ना पास होता तो अपंग होने के बाद मुझे कोटवा मुझे तो लज्जा आती है देखो तुम नहीं जाओगी तो मैं यहां से बिल्कुल नहीं हटूँगा मैंने भी प्राण कर लिया है पहरी गाव में मैं किसी को अनपढ़ नहीं रहने दूंगा जब तक तक तुम चलोगी नहीं मैं यहां से कता ही नहीं हटूँगा ओ जाड दूर्ग जिले के अंतरगत विकास खन गुंडरदीही में साक्षरता अभ्यान के तहत महिलाओं में विसेश रूप से जाग रूपता आई है जैसे पैरी में पैरी गाव पूर्ण साक्षर हो चुका है यहां महिलाओं की बचत सम्हू बनी है महिलाएं बचत रासी से कुछ प्रशु आपना चाहती है अब है कि अधिन भाईया काहे कि भीड लगी है यहां पर यहां पर एक चमतकारी बावाया हुआ हुआ है और बहुत तरह तरह के चमतकार दिखा रहा है जमतकार ओ भीया और वो तो जीव में तुशूर कार देता है क्या बात कर रहे हैं और यही अधिन नहीं वहां में आग पैदा करता है हावा में आग अधि पहुचा हुआ महात्मा है 20 रुपय में तावीज देर है हम लोग ने तक लिया है क्यों आजिए इस इस अधिन आपना काम करा जा जो हम लगां देखते हैं देहात में अंध्य विश्वास के कारण ये जो ठगी लोग आते हैं सादू बावा जादू मंतर ये लोग हमारे देहात के निरक्षर जो पढ़े लिखे नहीं है उनको ठग करके ले जाते हैं इस पर भी अपने को ये हुआ कि भाई इनके संब्द में तो कुछ अपने करना है तो हमने अपने दुर्ग जीला में साक्षर समिती से जा के संपर्ख किया उनों ने यहां पर अपने टीम भेजी और उन्होंने अंध्य विश्वास के के रूप में के उपर उन्होंने आकर अपना कारिक्रम दिया उससे लोग को अंध्य विश्वास के प्रती फोड कर दो यहां कि पचाले बाबाब कर दो दो जिन ने दबोजे को जिन पर दबाद यह गालू दो तो जारे भबाबुज़ जो जिन तेरे बच्चे को दबोचा है ना आदा बहुत हो गया रहे तोग लाने है उसको आख से जलाना है कि आप जावेटा जाड़ा कंकालिन माई आप लोग मुझे एक जादू गर के भेस में देख रहे थे लेकिन मैं जादू गर नहीं हूं मेरा नाम दोमार सिंग कुमर मैं एक 36 गड़ी कलाकार हूँ आप लोग देखे होंगे कि मैं अपने जीब में त्रिशूल बेद लिया था अभी मैं ये त्रिशूल कैसे बेदा था आप लोगों को मालूम होना चाहिए मैं इसका खुलासा कर रहा हूँ ये त्रिशूल में जहां पे हमारा हाथ है वहीं हाथ की सफाई है ये त्रिशूल इस साकार का है और जब हम इसको जीब में बेदने का प्रयास कहते हैं उसके बाद हम अपने हाथ की सफाई बता देते हैं जीब हमारा अंदर रहेगा लेकिन त्रिशूल जीब में जाए जैसे सदिखता रहेगा इस अंद्विश्वासों की लड़ाई तो बहुत लंबी लड़ाई है यह और इस साक्षर अभियान जारी होने से कुछ तो फरक पड़ा है देरे-देरे कम हो रहा है और आगे इस प्रकार से लोग साक्षर होंगे तब अंद्विस्वाद जर्द से ही खतम होगा साक्षरता अभिहान का सफल होना पैरी में जाड़ू दयास जैसे लोग जिनका पैर नहीं है उन्होंने इस कारिक्रम में भाग लेकर लोग की दृष्टी को अपने और आकश्षित किया कि मैं एक अपंग होकर इस कारिक्रम में भाग ले रहा हूँ क्यूं आप लोग नहीं आया सामने इस गाउं के करीब 20-25 नौ साच्छर महीं लाएं कि अपे इस शी पॉष्टी गी पूर्ण तियारी की है जिन्में से जाड़ुदास की पत्नी भी है मैं ते बाबू हवापंग होने कर्ने में में कोतवाली जाँ कोतवाली करते करया वकल बाबू परहना इस मोला ते शाख्षयता में तो तीसरी के परिच्छा लेवा हो पहाँ हो जिसाद। का काम पैरी की महिलाएं भी करना चाहा रही है। बच्चों के लिए दिवाली का कपड़ा आ जाता, भेट नहीं हो पाई, कल फिर जाना पड़ेगा। जाने की जर्रत नहीं है। क्यों सभी के बच्चे नए कपड़े पहनेंगे, इन्हें ऐसे ही रखेंगे क्या, लोग क्या कहेंगे। तुम्हें तो कोई फिकर ही नहीं है। पहले पढ़ने के नाम पर आती जाती रही, और अब अब जाने कब कब क्या क्या करती हो। सुनो, यह लो दो सो रुपए है। दो सो रुपए? कहां से आ इतना रुपए तुम्हारे पास। अरे हां, वह हम लोगों ने समीती बनाई थी न, इट भठा लगाया था। उसके लाव का हिस्सा बिला है। ओ, लीला। पफिजग बनना न, पफिजग बनना¤ हमने गाह में जोड़ा है जो निरक्षार थे उन लोगों को साक्षार बना करके निरक्षार का सफाय किया अब हमारे गाह पुर्ण रूप से साक्षार हो चुके है जो कदम तुमने चले है जो राह तुमने दिखाए खुलने लगी है आज फिर बंद गली की खिड किया बंद गली की खिड किया और कार्वा बनता गया कार्वा बनता गया कार्वा बनता गया धर्मा बनता गया कर दो कर दो कर दो